Hello friends, welcome to back my channel foodie Namaste. आप कैसे हैं? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ और वो भी यूनिक चाइनीज़ फ्लेवर का sandwich, वो भी grilled वाला। तो चलिए देखते हैं इसके लिए मैं क्या-क्या सामान ले रही हूँ। ये दोस्तों बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है, दस मिनट पंद्रह मिनट में तैयार हो जाएगी और स्वादिष्ट तो इतनी कि आप स्वाद नहीं भूल पाएंगे। तो सबसे पहले सब्जियां चॉप करके हमको लेनी है कुछ। ये है गाजर, बारीक बारीक चॉप की मैंने, और ये है हरी मिर्च, ये है पत्ता गोभी, हाफ पत्ता गोभी लिया था उसको चॉप किया है। गाजर मैंने दो ली थी और ये दो शिमला मिर्च बारीक बारीक चॉप कर ली हैं। सभी सब्जियां बारीक रखनी हैं। अब ये मैंने कुछ ब्रेड के पीस लिए हैं sandwich बनाने के लिए। तो चलिए आगे की रेसिपी देखते हैं क्या करना है। सबसे पहले गैस जलाकर एक कढ़ाई रख देंगे और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा उसमें हरी मिर्च डाल देंगे और फ्राई करेंगे। अब इसमें चॉप की हुई बारीक गाजर डाल देंगे और उसको अच्छे से फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, मुझसे एक स्किप हो गई है इसमें क्लिप शिमला मिर्च डालने की, तो प्लीज़ डोंट माइंड। अब मैं पत्ता गोभी डाल रही हूँ। अब इसको भी अच्छे से फ्राई करना है, बहुत ही अच्छे से मिक्स करूँगी और इसको दोस्तों तेज़ गैस पे ही करना है, गैस का फ्लेम लो नहीं करना है, सब्जियां क्रंची रहनी चाहिए। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक थोड़ा हल्का ही रखेंगे क्योंकि हमको सॉसेस का इस्तेमाल करना है। अब इसमें कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे हाफ स्पून तक, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें एक चम्मच सोया सॉस डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें वन स्पून वाइट विनेगर डाल देंगे, उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी को भूनेंगे अच्छे से। अब एक चम्मच टोमेटो केचप डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएंगे। अब एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस डाल देंगे, उसको भी अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो रेड चिली सॉस भी डाल सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। अब सब्जियों को भूनते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे और गैस को ऑफ कर देंगे। अब इस मिश्रण को पलट लेंगे और अच्छे से फैन के नीचे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद sandwich की तैयारी करते हैं। अब एक ब्रेड का पीस उठाएंगे और टोमेटो केचप लेके हल्का हल्का सा स्प्रेड कर लेंगे। टोमेटो केचप का स्वाद बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चों क्या बड़ों को भी अच्छा लगता है। और दूसरा पीस लेकर के उसमें वेज मेयोनीज़ ले लेंगे एक स्पून और उसको लगा देंगे। आप चाहें तो चीज़ भी लगा सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो दोस्तों, ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप मेयोनीज़ ही लगाएं, आपके पास चीज़ है, पनीर है, कुछ भी आप पीस लगा सकते हैं। अब जो सब्जियां फ्राई की हुई हैं इनको इस पर रख देंगे और धीरे धीरे से स्प्रेड करेंगे। देखिए अच्छे से मैंने रख दी हैं। अब दूसरा पीस जो मेयोनीज़ वाला था वो इसको रख देंगे ऊपर। आप चाहें तो हरी चटनी भी लगा सकते हैं मेयोनीज़ अगर आपके पास ना हो। अब फिर दूसरा पीस बनाएंगे, एक रेडी करेंगे, टोमेटो सॉस लगाएंगे और दूसरे पीस पर मायोनीज़ लगाएंगे। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है।
अब इसमें भी उसी तरह से फीलिंग रखेंगे, जैसे पहले वाले में रखी थी, सेम तरह से इसको प्रिपेयर करना है दोनों sandwich. दोस्तों, ये sandwich एक बार आपके घर में बन जाएगा तो आपके नाश्ते के मेनू में शामिल हो जाएगा। हर हफ़्ते आपसे डिमांड होगी बच्चों की, बड़ों की कि ये वाला sandwich बनाओ। तो चलिए आगे चलते हैं, क्या करना है। अब sandwich मेकर ले लिया है मैंने, आपके पास इलेक्ट्रिक वाला हो तो यूज़ कर लें, और मेरे पास गैस वाला था तो मैं वो ले रही हूँ। ऑयल से ग्रीस कर लेंगे अच्छे से। अब इस पर जो sandwich रेडी किया है हमने उसको रख देंगे और इसको बंद कर देंगे हल्के हाथ से। अब गैस पर मीडियम गैस फ्लेम कर लेंगे फ्लेम, और बस थोड़ी देर के लिए सेकेंगे। अब पलट लेंगे, एक तरफ से हमारा सिक गया होगा और दूसरी तरफ से भी थोड़ी देर सेकेंगे, फिर चेक करेंगे। ये देखिए, वाह कितना अच्छा दिख रहा है ग्रिल sandwich, इतना दोस्तों टेस्टी लगता है, कम ऑयल में बनता है और स्वाद तो अच्छा होता ही है, ऊपर से इसकी फीलिंग तो इसकी जान ही है। इस फीलिंग की वजह से बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। अब दूसरा भी रेडी कर लेते हैं। ऑयल लगा दिया है मैंने, sandwich को रख दिया है। अब इसको भी बंद करके उसी तरह से सेक लेंगे जैसे पहला वाला सेका था। इस sandwich का टेस्ट इतना भाता है सभी को, स्प्रिंग रोल टाइप से बिल्कुल डिश ये लगती है, रेस्टोरेंट स्टाइल। आप एक बार ज़रूर मेरे कहने से ट्राई कीजिए, दोबारा तो मुझे कहना ही नहीं पड़ेगा। आप एक बार बना लेंगे तो बार बार बनाएँगे। देखिए ये भी तैयार हो गया है, कितना अच्छा सिक के तैयार हुआ है, करारा करारा। बस इसको भी निकाल लेंगे। अब इसी तरह से और बाकी भी मैं बना लूँगी। देखिए मैंने रेडी कर लिए हैं। अब बस इनको कट करना है, तो चाकू या पिज़्ज़ा कटर की मदद से इसको कट कर लेंगे। और देखिए मैंने सारे कट कर लिए हैं, कितने सारे तैयार हो गए हैं। अब चलिए इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं फटाफट से। ये 10 मिनट में बनने वाली recipe है दोस्तों। अगर आपने सब्जियां कट करके पहले ही रख ली हैं तो और भी जल्दी बन जाएगा। अब इस पर टोमेटो सॉस सर्व कर लेंगे और थोड़ी सी आप चाहें तो चिली सॉस भी सर्व कर सकते हैं। मैं मेयोनीज़ रख रही हूँ क्योंकि बच्चों को मेयोनीज़ बहुत पसंद आती है, उसके साथ sandwich का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। दोस्तों अगर आपको आज की recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। ये देखिए दोस्तों, मैं उठा के दिखा रही हूँ, फीलिंग कितनी अच्छी लग रही है। देखा आपने? अरे खाने में तो इसका स्वाद मैं बता ही नहीं सकती हूँ, एक्सप्रेस नहीं कर सकती हूँ मुँह से। आप जब खाएंगे आप तभी जानेंगे। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह अपने सुझाव साझा करते रहें। और वीडियो में और क्या recipe आप चाहते हैं ये भी बता सकते हैं। मिलते हैं फिर आपसे एक नए वीडियो में अगली recipe के लिए। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।